नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ऐसा क्लेम कर रहे हैं कि यूक्रेन जो है ये वॉर ऑलरेडी पूरी तरीके से हार चुका है और अब कोई पॉइंट नहीं है कि यूक्रेन इस वॉर को और आगे परस्यू करेगा। ऐसा क्यों जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स कह रहे हैं? बिकॉज उन्होंने कई सारे पॉइंट्स, कई सारे रीजंस इसमें दिए हुए हैं। तो आज इस वीडियो के अंदर में हम इन्हीं रीजंस को डिस्कस करेंगे कि क्यों सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स को ऐसा लगता है कि यूक्रेन ये वॉर ऑलरेडी हार चुका है और अगर वो परस्यू करता है इस वॉर को और आगे तक, और खुद जो यूक्रेन के डिफेंस मिनिस्टर हैं, खुद यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं zelensky, उनके जो वर्ड्स अगर आप देखोगे, उनका जो स्टैंड अभी पिछले कुछ दिनों में आप देखोगे तो आप समझ जाओगे कि वो किसी ना किसी तरीके से एक तरीके से वो बैकफुट पे ऑलरेडी जा चुके हैं और रशिया बहुत बड़ा एक ऑफेंसिव ले चुका है इस पूरे वॉर में ऑलरेडी, और रशिया ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा फायदे में भी है, टेरिटरी के भी फायदे में है, हर तरफ से फायदे में है। इन्हीं सारे रीजंस को आज हम इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं कि क्यों यूक्रेन इस वॉर को ऑलरेडी हार चुका है और अगर ये वॉर आगे कंटिन्यू करता है तो बस इसमें यूक्रेन का लॉस होगा, यूक्रेन की टेरिटरी का लॉस होगा और यूक्रेन के सिविलियंस का लॉस होगा। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बड़ी अनाउंसमेंट है world affairs की टीम की तरफ से, पहले आप इस अनाउंसमेंट को सुनिएगा। upsc CSE 2023 का रिजल्ट फाइनली आ गया है। Unacademy टीम की तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस उन सारे कैंडिडेट्स को जिन्होंने साल भर इतनी मेहनत करके फाइनली अपना नाम upsc की होली पीडीएफ में देखा होगा। ये unacademy के लिए भी एक बहुत बड़ा ह्यूज सक्सेस है because all India rank 1 जो आदित्य श्रीवास्तव सर हैं वो unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लर्नर रहे हैं। उनके साथ साथ ऑल इंडिया रैंक 3 अनन्या रेड्डी मैम हैं, वो भी unacademy की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म लर्नर रह चुकी हैं। और उसके साथ साथ सृष्टि डबास मैम जिनकी ऑल इंडिया रैंक 6 आई है वो भी ऑनलाइन की टेस्ट सीरीज का पार्ट रह चुकी हैं। बल्कि इतना ही नहीं, unacademy ने इस साल 300 से भी ज़्यादा सिलेक्शंस दिए हैं और ये unacademy टीम के लिए बहुत बड़ा सक्सेस है। लेकिन इस सक्सेस को हम unacademy की टीम जो है वो अपने world affairs की ऑडियंस के साथ मिलकर के सेलिब्रेट करना चाहती है और इसीलिए हमने अपना जो upsc CSE का कोर्स फीस था उसमें बिगेस्ट एवर ड्रॉप किया है। जो कोर्स हमारा 75,000 का था उसको हमने कम करके 29,999 का कर दिया है, विच इज़ ह्यूज. आप समझना कि आपको इतनी कम फीस में जो unacademy के बेस्ट एजुकेटर्स हैं वो क्वालिटी कंटेंट दिया करेंगे। अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो हमने एक वेबसाइट का लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, आप उस वेबसाइट पर जा करके इस कोर्स को डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेल कर सकते हो। बस हाँ, ये एक बात ध्यान में रखना कि जहां पर आपको Discount Code का ऑप्शन आएगा वहां पर आप ये Discount Code लिखिएगा APYT10। APYT10 आप जैसे ही लिखेंगे तो आपको फीस जो है वो पूरी डिस्काउंटेड फीस में पूरा कोर्स आपको अवेल हो जाएगा। तो थैंक यू, आई होप आपको तो आई होप आपने ये अनाउंसमेंट सुन ली होगी। अब वीडियो के ऊपर वापस आते हैं और डिस्कस करते हैं कि क्यों यूक्रेन ये पूरे वॉर को हार चुका है। देखो, सबसे पहला रीजन ये जो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स क्लेम करते हैं वो ये है कि यूक्रेन ने अभी तक का अपनी पूरी ताकत से, अपनी पूरी कैपेबिलिटीज़ को इन्वॉल्व करके, पूरे वेस्टर्न सपोर्ट से सबसे बड़ा काउंटर ऑफेंसिव पिछले साल लॉन्च करा था, साल 2023 के अंदर में। ये जो काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च करा था इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? इसका ऑब्जेक्टिव ये था कि रशिया ने जितनी भी टेरिटरी रिगेन करी है यूक्रेन के अंदर में, उन सारी टेरिटरीज को वापस लेना।
तो इस काउंटर ऑफेंसिव में, जो कि यूक्रेन का बेस्ट काउंटर ऑफेंसिव माना जा रहा था, ये एक तरीके से जब ये ऑन ग्राउंड आया ये प्लान, तो ये एक पूरी तरीके से डिजास्टर साबित हुआ। क्यों डिजास्टर साबित हुआ? क्योंकि रशिया ने बाखमुट का रीजन पर कब्जा किया था, रशिया ने अडविका के रीजन पर कब्जा किया था। इन दोनों रीजन्स को रशिया ने विद इन नाइन मंथ्स वापस से रिगेन कर लिया। कुछ 20-25 गांव थे जो कि यूक्रेन वापस से रिगेन कर पाया था, लेकिन यूक्रेन की फोर्सेस वहां तक पहुंच तो गई थी, जैसे अडविका के टाउन तक पहुंच तो गई थी, जैसे बाखमुत के जो रीजन है वहां तक पहुंच तो गई थी, लेकिन वहां पर ज्यादा दिन होल्ड नहीं कर पाए उस पूरे रीजन को। और रशिया ने जब अपना ऑफेंसिव लॉन्च किया तो उसने विद इन नाइन मंथ्स, आप बहुत इंपॉर्टेंट है ये, विद इन नाइन मंथ्स उन दोनों जगह को, उन दोनों रीजन को दोबारा से रिगेन कर लिया। तो कहा यह गया कि जब अपने पूरे ताकत से इतना बड़ा काउंटर ऑफेंसिव जो लॉन्च किया यूक्रेन ने, तब भी वो इन टाउन्स को वापस नहीं ले पाया। तो दैट मीन्स कि रशिया के पास ऑलरेडी टेरिटोरियल गेन्स हो चुके हैं, ऑलरेडी उनका बहुत स्ट्रांग होल्ड अडविका और बाखमुत वाले रीजन पर हो चुका है, और अभी उन्होंने आगे बढ़ करके न्यूक्लियर प्लांट पे भी अटैक करना शुरू कर दिया है। तो यूक्रेन का अब इसमें सिर्फ नुकसान है। यूक्रेन अगर ये वॉर को कंटिन्यू करता है आगे तक, तो सिर्फ उसकी टेरिटोरियल लॉस होंगे, उसके सिविलियंस की लॉस होगी और उसके फोर्सेस की लॉस होगी। अब जैसे ये काउंटर ऑफेंसिव फेल हुआ ना, एक डिजास्टर साबित हुआ ना यूक्रेन का, तो यूक्रेन की फोर्सेस का मोटिवेशन पूरी तरीके से टूट गया। और हमने एक वीडियो के थ्रू इस चीज़ को कवर भी किया था कि जो पूरा सर्वे हुआ था उसमें ऐसा माना जा रहा था कि 90% जो यूक्रेनियंस हैं वो इस पूरे वॉर को परस्यू ही नहीं करना चाहते हैं। क्यों परस्यू नहीं करना चाहते हैं? बिकॉज इतने बड़ा काउंटर ऑफेंसिव जब उनका फेल हुआ तो रशियन, जो पूरे रशियन सोल्जर्स थे उनका मोटिवेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया और यूक्रेनियन सोल्जर्स का मोटिवेशन टूट गया, वो पीछे की तरफ रिट्रीट करते गए। अब उस रिट्रीट की वजह से एक उनकी जनता में भी मैसेज चला गया कि हम इस वॉर को किसी भी तरीके से नहीं जीतने वाले हैं, क्योंकि रशियन फोर्सेस काफ़ी स्ट्रांग हैं और जो हमें वेस्टर्न सपोर्ट मिल रहा है वो पूरी तरीके से नहीं मिल रहा है। ये मैसेज जब जनता में गया तो ऑब्वियस सी बात है, जो जनता है ना वो आर्मी में खुद को एनरोल करवाएंगे नए लोग, ना वो इस वॉर को परस्यू करना चाहेंगे, बल्कि कई सारे यूक्रेनियंस तो इस फेवर में भी थे कि इस वॉर को ख़त्म करो, अभी तुरंत ही ख़त्म करो, जितनी टेरिटरी रशिया होल्ड कर रहा है उतनी उसको दे दो और इस वॉर को ख़त्म कर दो ताकि इसमें पीस हो जाए। इसमें बड़े बड़े मिनिस्टर्स के भी बयान हैं यूक्रेन के ऐसे कि जितनी टेरिटरी होल्ड कर रहा है रशिया उसको दे दो और अभी किसी तरीके से पीस ले आओ यूक्रेन के अंदर में, क्योंकि हमारे बहुत सारे सिविलियंस की लाइफ लॉस्ट हो गई है। और दूसरी चीज़ क्या है ना कि जो आप जो बाइडन का सपोर्ट देखोगे यूक्रेन को लेकर के, जो बाइडन का सपोर्ट अभी क्या है, उनकी स्ट्रैटेजी क्या है, अभी उनकी स्ट्रैटेजी क्लियर है कि यूक्रेन जो अभी डिफेंस लाइन होल्ड किए हुए है उसी डिफेंस लाइन पर डिफेंसिव तरीके से उसको खड़े रहे, वहां पर कोई ऑफेंसिव लॉन्च ना करे रशिया के खिलाफ। तो मतलब ball is always in Russia's court, मतलब रशिया ही हर प्लान करेगा, रशिया ही हर अटैक करेगा और यूक्रेन सिर्फ डिफेंड करेगा। तो ये स्ट्रैटेजी अपने आप में बहुत ज़्यादा फ्लॉड स्ट्रैटेजी है और इसकी वजह से क्या होगा कि यूक्रेन सिर्फ और सिर्फ अपने टेरिटरी को छोड़ता जाएगा और पीछे रिट्रीट करता जाएगा। और ये कब तक करना है यूक्रेन को, ये सारी चीज़ें, ये डिफेंसिव स्ट्रैटेजी जो यूक्रेन को अपनानी है ये उसको प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस तक अपनानी है जो कि यूएसए के अंदर में होने वाले हैं। और प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस यूएस के अंदर में कब तक होने वाले हैं? नवंबर में होंगे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जाकर के।
उसके बाद ही यूएस कुछ फ्रंट लाइन पर आकर के हेल्प कर पाएगा यूक्रेन को। तो नवंबर तक का टाइम जो सारे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स क्लेम कर रहे हैं कि नवंबर तक का टाइम तो बहुत ज़्यादा है, तब तक तो आधा यूक्रेन कब्जा कर लेगा रशिया, और एक बार आधा यूक्रेन पर कब्जा कर लिया रशिया ने तो वो खुद ही इस वॉर को परस्यू नहीं करेगा, उसके टेरिटोरियल गेन्स तो हो ही गए, तो वो ऑलरेडी वो रिट्रीट तो करेगा नहीं वहाँ से। वो अगर निगोशिएशन टेबल पर बैठा भी तो फिर वो वो टेरिटरी को वापस थोड़ी देने वाला है यूक्रेन को। तो ऑलरेडी यूक्रेन ये वॉर पूरी तरीके से हार चुका है। दूसरा रीज़न जो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ने बोला यूक्रेन के हारने का, दूसरा रीज़न था कि उसकी जो बॉर्डर है बेलारूस के साथ और रशिया के साथ वो बहुत ह्यूज है, और उस पूरे बॉर्डर को अगर आप देखो तो बेलारूस भी एक एलाई कंट्री है रशिया की, और बेलारूस के साथ इतना बड़ा बॉर्डर लग रहा है यूक्रेन का, और यूक्रेन की जो फोर्सेस हैं वो इस पूरे बॉर्डर को पहले उनको रजिस्ट करना है, और उसके अलावा रशिया के साथ जो बॉर्डर लगे हुए हैं उसको तो पूरा रजिस्ट करना ही है। तो इतने बड़े बॉर्डर को रेजिस्ट करना, उतनी फोर्सेस ही, उतनी ट्रूप्स ही अवेलेबल नहीं है यूक्रेन के पास कि वो इतने बड़े बॉर्डर को रेजिस्ट करेंगी। और बेलारूस क्योंकि अलाई कंट्री है रशिया की, तो उसने अपना पूरा ग्राउंड यहाँ पर दे दिया है रशियन सोल्जर्स को यूज़ करने के लिए। तो रशियन ट्रूप्स यहाँ पूरी तरीके से यहाँ पर भी तैनात हैं, यहाँ पर भी तैनात हैं। तो अब इतना बड़ा लाइन ऑफ डिफेंस को होल्ड करना यूक्रेन के लिए ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो उनका बॉर्डर जो है, इतना बड़ा बॉर्डर, वही सबसे बड़ी उनकी कमजोरी मानी जा रही है। और कहा जा रहा है कि जो बॉर्डर वाले रीजन्स हैं, एटलीस्ट ये तो रशिया इस वॉर को एंड होते होते कब्जा कर ही लेगा। तो जितना जल्दी यूक्रेन अग्रीमेंट साइन करके पीस डील कर ले रशिया के साथ, उतना अच्छा है, उतना कम टेरिटरी यूक्रेन की जाएगी रशिया के पास। और तीसरा रीजन जो बताया जा रहा है यूक्रेन के हारने का, वो ये है कि ऑलरेडी यूक्रेन आधा वॉर हार चुका है। क्यों हार चुका है? देखो zelensky ने खुद क्या खुद zelensky ने क्या प्रपोज किया, जब zelensky बिल्कुल बैकफुट पे चले गए और उनको कोई वेस्टर्न सपोर्ट नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने थर्टीन अप्रैल को एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की, उन्होंने बहुत बड़ा चीज़ प्रपोज किया। उन्होंने मीडिया कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो डॉनबास का रीजन है और जो क्राइमिया वाला रीजन है, उस पूरे रीजन के ऊपर हम टॉक्स के लिए तैयार हैं रशिया के साथ। टॉक्स के लिए तैयार है मतलब आप समझ रहे हैं, वो रीजन अभी किसके होल्ड में है? वो रीजन रशिया के होल्ड में है। तो वो रीजन तो ऑलरेडी रशिया छोड़ नहीं रहा है। तो टॉक्स क्या करेंगे? वो यथास्थिति बनाए रखने को कहेंगे। मतलब अगर आप देखो तो अभी देखो रशिया ने क्या किया है ना कि लुहांस्क और डोनेट्स्क, इन दोनों रीजन को मिला करके इन्हीं को डॉन डॉनबास रीजन कहा जाता है। तो रशिया ने क्या किया कि 2014 में पहले क्राइमिया वाले पर, क्राइमिया वाले रीजन पर कब्जा किया, और क्राइमिया के ऊपर उनका सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट है, तो इस रीजन को तो वो बिल्कुल भी छोड़ने वाले नहीं है। दूसरी तरफ क्या किया कि डोनेट्स्क और लुहांस्क के जो रीजन्स हैं इसमें सेपरेटिस्ट ग्रुप्स को खड़ा किया। जो रशियन बैक सेपरेटिस्ट ग्रुप थे उन्होंने इस पूरे रीजन पर अपना कंट्रोल लिया और कंट्रोल लेने के बाद इस पूरे रीजन को यूक्रेन की टेरिटरी से अलग ही टेरिटरी घोषित कर दी। ठीक है, Republic of Donetsk and Republic of Luhansk बना दिया इसको। अब वहां पर अलग तरीके से इलेक्शंस भी हुए, इलेक्शंस भी सक्सेसफुली करा पाया रशिया और इसको कोई रोक नहीं पाया।
तो अब रशियन फोर्सेस ऑलरेडी इस रीजन में पहुंच चुकी हैं और इसको होल्ड कर रही हैं। तो ये जो रीजन्स रशियन फोर्सेस होल्ड कर रही हैं, निगोशिएशन टेबल पर जब ये बैठेंगे तो इन रीजन्स को तो वो वैसे भी नहीं छोड़ने वाले, क्योंकि इन रीजन्स में तो सेपरेटिस्ट ग्रुप खड़े हैं, वहाँ पे प्रॉपर इलेक्शंस हो रहे हैं। तो इसका तो सवाल ही नहीं उठता कि ये रीजन रशिया जो है वो यूक्रेन को वापस दे और क्राइमिया वाला रीजन यूक्रेन को वापस दे, बिल्कुल भी नहीं देने वाला वो। और यूक्रेन की जो नेवी है वो इतनी स्ट्रांग है नहीं कि क्राइमिया का पोर्ट जो है वो पूरी तरीके से रशिया से वापस ले पाए। तो यहाँ पर जब रशियन फोर्सेस ऑलरेडी अपने इतने फायदे में हैं और वो इतनी टेरिटोरियल गेन्स उनको हो चुका है, तो अगर ये वॉर आज भी अग्रीमेंट कोई साइन होता है, कोई पीस डील साइन होती है, तो क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा एक अग्रीमेंट साइन होगा कि भाई ये जो रीजन जहाँ पर रशियन फोर्सेस हैं ये उनको होल्ड करने दो और आपके पास जो बचा कुचा रीजन आप उसको होल्ड करो। जैसे साइप्रस के साथ हुआ था। साइप्रस के साथ क्या हुआ था? देखो साइप्रस बेसिकली क्या है, साइप्रस एक आइलैंड है मेडिटेरियन सी के अंदर में और बिल्कुल बराबर में आपको मिडिल ईस्ट का कॉन्टिनेंट दिख रहा होगा। तो ये साइप्रस को लेकर के इशू क्या था कि 1914 में ये साइप्रस जो आइलैंड है ये ब्रिटिशर्स के अंदर में था, ब्रिटिशर्स का इस पर कब्जा था। बाद में यहाँ पर फ्रीडम फाइटर्स ने लड़ाई लड़ी, एक पूरा फ्रीडम मूवमेंट छेड़ा ब्रिटिशर्स के खिलाफ। इस फ्रीडम की लड़ाई में टर्की भी था और ग्रीस के भी लोग थे। तो अब बाद में क्या हुआ कि जब ब्रिटिशर्स छोड़ करके जा रहे थे इस आइलैंड को, तो टर्की के लोग और ग्रीस, ग्रीस में, टर्की एज अ कंट्री और ग्रीस एज अ कंट्री में खुद पूरा युद्ध छिड़ गया इस चीज़ को लेकर के कि इस पूरे आइलैंड पर कब्जा किसका होगा। तो टर्की अपनी फोर्सेस लेकर के आ गया, कई बार आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स भी हुए। तो फाइनल अग्रीमेंट क्या साइन हुआ, 1974 में अग्रीमेंट साइन हुआ कि इस पूरे साइप्रस के आइलैंड पर दोनों का कब्जा होगा। मतलब जो ये नॉर्दर्न टेरिटरी है इसको टर्की होल्ड करेगा, सदर्न टेरिटरी इसको ग्रीक होल्ड करेगा। तो और आज भी यही स्थिति है कि ये साइप्रस का जो रीजन है ये नॉर्थ वाला टर्की होल्ड करता है और बीच में ये बफर जोन है जो ग्रीन लाइन है जो यूएन की बफर जोन बनाई हुई है, और जो साउथ का रीजन है वो पूरी तरीके से ग्रीस होल्ड करता है। तो यही सेम सिचुएशन कह रहे हैं जो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं कि वो यूक्रेन के भी साथ होने वाली है कि जो क्राइमिया वाली लाइन है, जो क्राइमिया का खारसन का रीजन है और जो लुहांस्क और डोनेट्स्क का रीजन है, ये पूरा रीजन इस पूरी लाइन ऑफ डिफेंस पर रशिया ऑलरेडी मौजूद है। तो ये टेरिटरी वैसे भी रशिया को दे दी जाएगी कि आप इसको कंट्रोल करो। चौथा रीजन तो बताए जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स वो है डिफेंस इक्विपमेंट्स की कमी। और ये डिफेंस इक्विपमेंट्स की कमी, देखो पहली बात ट्रूप्स की कमी ऑलरेडी यूक्रेन में है, लड़ने के लिए लोग तैयार नहीं है वहाँ के। अब डिफेंस इक्विपमेंट की कमी जो है वो सोने पे सुहागा है एक तरीके से। डिफेंस इक्विपमेंट की कमी क्या है? अब देखो इसराइल और ईरान का जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उसको देख करके यूक्रेन को यह समझ में आ चुका है कि अगर आपको अपनी कंट्री डिफेंड करनी है तो आपका एयर डिफेंस सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग होना चाहिए। अब जैसे यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव, इसका जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये पूरी तरीके से कारगर साबित हो रहा है और कीव पे जल्दी बम्बार्डमेंट नहीं कर पाता है रशिया। तो कीव पूरी तरीके से गार्डेड है। क्यों गार्डेड है? क्योंकि कीव में इन्होंने पैट्रियट सिस्टम्स लगा रखे हैं। पैट्रियट सबसे अच्छा एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि वेस्टर्न कंट्रीज ने यूक्रेन को दिया है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो बॉर्डर के और रीजन जैसे खार्किव का रीजन है, वहां पर बहुत ज़्यादा रेगुलर बम्बार्डमेंट करता रहता है रशिया, रेगुलर मिसाइल्स वहां पर डालता रहता है।
अब वहाँ पर ये पैट्रियट सिस्टम मौजूद नहीं है। क्यों? क्योंकि ये पैट्रियट सिस्टम है ही नहीं यूक्रेन के पास, बहुत कम है। ये पैट्रियट सिस्टम बेसिकली आप समझ लो कि जितनी भी एयर स्ट्राइक्स होती हैं, जितनी भी मिसाइल्स यूज़ करता है रशिया, उन सबको गार्ड करने के लिए काफ़ी है, इनफ है पैट्रियट सिस्टम। क्योंकि रशिया की जो मिसाइल्स हैं वो कहते हैं काफ़ी सब स्टैंडर्ड लेवल की मिसाइल्स से रशिया फायर करता है, ताकि उनको गार्ड करने के लिए यूक्रेन का ज़्यादा पैसा खर्चा हो। बस ये पूरा आइडिया रहता है रशिया का। तो ये पैट्रियट सिस्टम इनफ है उनको गार्ड करने के लिए। तो इन पैट्रियट सिस्टम्स को कहा जा रहा है कि ये यूक्रेन के पास है ही नहीं उतने। अगर यूक्रेन को अपनी पूरी कंट्री गार्ड करनी है, अगर पूरा कंट्री में अच्छा एयर डिफेंस सिस्टम लगाना है, तो उनको कम से कम 25 पैट्रियट सिस्टम्स की ज़रूरत होगी, और अभी उनके पास सिर्फ 5 पैट्रियट सिस्टम्स हैं। और यही चीज़ को यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं zelensky, वो कई बार दोहरा चुके हैं कि भाई हमें 25 पैट्रियट सिस्टम्स चाहिए और हमारे पास 3 से 5 पैट्रियट सिस्टम्स हैं। और कई देश ऐसे हैं जिनके पास ये पैट्रियट सिस्टम मौजूद हैं, इन्होंने अपने एयरपोर्ट को गार्ड करने के लिए हमारी पूरी कंट्री को तीन और तीन से पाँच पैट्रियट सिस्टम गार्ड कर रहे हैं। और कई ऐसे वेस्टर्न कंट्रीज हैं जिन्होंने अपने एयरपोर्ट को गार्ड करने के लिए अकेले दो दो पैट्रियट सिस्टम लगा रखे हैं। तो ये तो मतलब बहुत बड़ी हिपोक्रेसी है इन कंट्रीज़ की जो ऐसा कर रहे हैं और हमें हेल्प नहीं कर रहे हैं। उसके बाद थर्टीन अप्रैल को जर्मनी ने बड़ी अनाउंसमेंट की कि साहब हम आपको एक और पैट्रियट सिस्टम दे देंगे अपने डिफेंस के लिए, लेकिन वो भी पैट्रियट सिस्टम अगर यूक्रेन को मिल भी जाता है तो वो भी इनफ नहीं होगा, क्योंकि 25 पैट्रियट सिस्टम तो वैसे भी नहीं मिलने वाले यूक्रेन को, क्योंकि डिफेंस इक्विपमेंट्स अब बहुत कम पहुंचना शुरू हो चुके हैं यूक्रेन के अंदर में, और उसके बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण तो है यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। अब यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में आप वॉल स्ट्रीट जर्नल का खुद का आर्टिकल देखिए। यहाँ पर वॉल स्ट्रीट जर्नल क्या बोल रहा है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को ऑलरेडी इसराइल ने इतना परेशान कर दिया है कि अब डिफेंसिव स्ट्रैटेजी वो पूरे दुनिया में और किसी कंट्री में नहीं ले सकते हैं। वो खुद इतना उलझ चुके हैं इसराइल के मामले को लेकर के मिडिल ईस्ट में कि अभी वो किसी और चीज़ पर ध्यान ही नहीं दे सकते। और इसीलिए जो लास्ट डिफेंस इक्विपमेंट यूक्रेन के पास पहुंचा है वो लास्ट डिफेंस इक्विपमेंट 12 मार्च को पहुंचा था यूक्रेन के पास, और ऑलरेडी एक महीने से ज़्यादा हो चुका है और आर्म्स एंड एम्यूनिशंस की ज़बरदस्त कमी हो चुकी है यूक्रेन में। एक तो ये रीज़न है। दूसरा, आप कंपेयर करो, कंपेयर ये करिए कि जो इसराइल को लेकर के सपोर्ट है वेस्टर्न कंट्रीज़ का, जैसे इसराइल के ऊपर अटैक हुआ तो तुरंत जॉर्डन ने आधी मिसाइल्स इंटरसेप्ट कर दी, कहा जा रहा है सऊदी में आधी मिसाइल्स इंटरसेप्ट कर दी, यूएस ने खुद आकर के एंटनी ब्लिंकन बोल रहे हैं कि we helped Israel to shoot all of them, तो खुद यूएस आगे चल करके उनको सपोर्ट कर रहा है। लेकिन यूक्रेन के साथ यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने खुद ये बात कही थी कि जैसा सपोर्ट इसराइल को मिला वैसा यूक्रेन को नहीं मिला। रशिया ने अपने फुल फ्लेजेड अटैक्स किए यूक्रेन के अंदर में, लेकिन कोई भी फोर्सेस सीधा फ्रंट लाइन पर आकर के यूक्रेन की फोर्सेस के साथ खड़ी नहीं हुई। फ्रांस हो सकता था खड़ा, यूएस हो सकता था खड़ा, नहीं हुए। हमारे पास जो डिफेंस इक्विपमेंट पहुंचे हैं वो इतने स्लो पहुंच रहे हैं कि हमारे उतने देर में कितने सोल्जर्स मर जा रहे हैं। और अब जो दूसरा ऑफेंसिव लॉन्च करेगा रशिया, उसमें कहा जा रहा है कि रशिया हमें आउट नंबर करेगा थ्री टू वन, मतलब एक यूक्रेनियन सोल्जर्स पर तीन रशियन सोल्जर्स होंगे। तो ऑलरेडी हम इस वॉर में काफ़ी पीछे हो चुके हैं और वेस्टर्न सपोर्ट हमें उतना मिल नहीं पा रहा है। ये खुद एडमिट किया है zelensky ने। और इन्हीं उनके इन्हीं सब बयान को देख करके, जो वहाँ पर स्थिति है यूक्रेन की वो देख करके, जितने डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो यही बोल रहे हैं कि अब it's high time for Ukraine to give up the war, और यूक्रेन को ये वॉर गिव अप कर देना चाहिए और जितनी टेरिटरी उसकी गई है वहीं तक अब यथास्थिति बन जाए और रशिया को वो टेरिटरी होल्ड करने देनी चाहिए। इससे यूक्रेन का फ़ायदा एक तो ये होगा कि उनके सिविलियंस की जान बचेगी, उनके सोल्जर्स की जान बचेगी और Ukraine as a country exist करेगा एटलीस्ट, क्योंकि नवंबर तक का टाइम अगर वो वेट करेंगे, यूएस में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन खत्म होगा, उसके बाद यूएस उनकी हेल्प करेगा, तब तक तो आधे से ज़्यादा यूक्रेन पर रशिया ऑलरेडी कब्जा कर लेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आ गया होगा। Thank you and have a nice.